ओम श्यंति हमारी सबसे बड़ी कला है बुद्धी को जहां चाहे जब चाहें और जितना समय चाहें इस्थित कर दें इस कला के आजाने से से सभी कलाएं स्वत ही आजाती हैं वास्तों में ये बुद्धी की एकाग्रता है ये बुद्धी की स्थिरता है और इसके बाद जिस भी योग्यता और टेलेंट का हम आवान करना चाहें वो भी सहज ही हमारे पास आजाता है तो हम ध्यान दें हमें ऐसी एकाग्रता बढ़ानी है कि जब चाहिए हम सुक्सम वतन में जितना समय चाहें रहें जब चाहें हम अपने भरकूटी सिंगासन पर बैठें लंबा समय जब चाहें हम परमधाम में पहुँच जाएं जब चाहें अपने पहले जनम को जब चाहें अपने फरिष्टि स्वरूप में इस्थित हो जाएं और लंबा समय हो जाएं ये लंबे काल की प्रैक्टिस ही लंबे काल के राजभाग्य के अधिकारी बनाती है इसके लिए हमें बहुत साक्सी भाव की जरूरत है ताकि हमारा मन इधर उधर भटके नहीं ये सा पास्ट भी चुक्तु हो जाता है और भविस भी सुनहरा हो जाता है पास्ट चुक्तु होने का अर्थ है पास्ट भूल जाए जब पास्ट पुरा भूल जाए तो समयल वो समाप्थ हो गया है उसका प्रभावात्मा से मिट गया है तो हमें अपने मन बुद्धी को बहुत क उसे स्रेश संकल्पों से भरपूर भी करना है और एकागर भी करना है जो हम संकल्प करते हैं उनकी सुक्स्म सक्ति उनका सुक्स्म विवेक हमारी बुद्धी में समाता जाता है तो हमें अपनी बुद्धी को ऐसा भरपूर करना है कि वो हिले नहीं जब कोई चीज भरपूर ह जाती है तो उसका हिलना डुलना समाप्त हो जाता है और जब कोई चीज खाली होती है जैसे घड़े में पानी आधा भरा हो उसे लेके चलेंगे तो चलकता रहेगा क्योंकि जगे खाली है चलकने की मार्जिन है हम अपनी बुद्धी को यदि फुल कर लें तो वास्तों में हम हमारी बुद्धी इस्थिर हो जाएगी सबेरे से ही हम सुंदर इस्थितियों से स्वयम को फुल रखने का परियास करें ज्यान मुल्ली के द्वारा हम ज्यान रतनों से स्वयम को फुल करने का संकल्प करें दुआओं का खजाना दूसरों को देकर इस खजाने से स्वयम को परपूर करें और मुख्य बाद इसमें रह जाती है अभ्यास की जब हम बहुत अभ्यास कर लेते हैं तो हमारी बुद्धी स्थिर हो जाती है और बुद्धी के लिए अभ्यास है विजुलाइजेशन का हम आत्मा को लंबा समय विजुलाइज करें यानि देखें बहुत सुन हम परमात्मा को विज्वलाइज करें, उसका सुन्दर स्वरूप देखें, अपने सामने खड़े हुए फरिष्टे, संभून स्वरूप को विज्वलाइज करें, और उसको देखते ही रहें, दस से किन से प्रारम करें, और इसको तीन मिनट, पांच मिनट तक बढ़ाएं, हम महा जोती सर्वशक्तिवान को देख रहे हैं, तीन मिनट तक ले चलें, दस से किन से प्रारम करके, तीन मिनट, फिर पांच मिनट, उसको देख ही रहे हैं, और ऐसे ही अपने आत्मिक स्वरूप को देखने का बहुत अच्छा अभ्यास करें, तो ये प्रेक्टिस will make us perfect, तो आज सारा दिन, हम तीन चीजों को देखने का अभ्यास करेंगे, आत्मिक स्वरूप बहुत तेजस्वी, मैं मास्टर ग्यान सूरिये, या पवितरता का सूरिये, मुझसे बहुत तेजस्वी के रिने चार और फैल रही हैं, फिर देखेंगे सिव बाबा को सर्व सक्तिवान ज्यान सूरिये, फिर देखेंगे अपने सामने अपने संपूर्ण फरिष्टे स्वरूप को, बहुत सुंदर ये विज्वलाइजेशन होगा, हमारे सामने हमारा संपूर्ण स्वरूप खड़ा है, हमारे अंग-ंग से बहुत तेजस्वी के रिने फैल रही हैं, इसमें मैं संपूर्ण पवित्र हूँ, मन सुद्ध और सुबसंकल्पों से भरा हुआ है, मैं निरंतर योग-युक्त हूँ, सर्वकलाओं से संपन्न हूँ, ऐसा अपना एक चित्र बनाकर आठ सारा दिन इसको एंजोई करेंगे, ओम स्यान।